नमस्कार, स्वागत है आपका jilit official में। दोस्तों आज के इस एपिसोड में हम बात करेंगे फिर से एक बार tiktok के बारे में, यानी कि ये उनसठ एप्लीकेशंस के बारे में जिसमें प्रमुख स्थान पर प्रमुख जगह पर है tiktok. यानी कि ये जो एप्लीकेशंस को भारत में ban किया गया था अभी कुछ दिन पहले, ये एप्लीकेशंस अभी भी लोग इनका इस्तेमाल कर रहे हैं। कई लोगों ने मुझसे कमेंट करके कहा, तो किसी ने मुझसे फ़ोन पर अभी मेरे एक दोस्त ने कहा कि भाई ये तो प्ले स्टोर पर हमें मिल रही है, हम इसे डाउनलोड भी कर पा रहे हैं और इस्तेमाल भी कर पा रहे हैं। तो यहाँ पे दोस्तों मैं आपकी जानकारी के लिए आपको बताना चाहूँगा ऐसा क्यों हो रहा है। मैं आपको लाइव एग्जाम्पल भी दिखा दूँ, क्योंकि बहुत से लोगों के फ़ोन में, बस कुछ ही लोगों के फ़ोन में ऐसा हो रहा है। तो मैं आपको करके दिखाने वाला हूँ। मेरे पास भी ये डाउनलोड अभी हो रहा है, मैं अपनी प्ले स्टोर में आपको दिखाऊंगा। लेकिन उससे पहले आपको बता दूँ, सरकार को ये सूचना मिली है कि tiktok का इस्तेमाल अभी लोग कर रहे हैं, तो सरकार ने यहाँ पे अपनी सख्ती दिखाते हुए कहा। दोस्तों यहाँ पे मैं आपको बता दूं, बीच में डिस्टर्ब करने के लिए माफ़ी चाहूँगा, अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन जरूर कर ले, इसी तरह की हर रोज एक नई जानकारी के लिए। तो यहाँ पे सरकार को जब जानकारी मिली कि ये एप्लीकेशन इस्तेमाल लोग कर पा रहे हैं इन एप्लीकेशंस का, इनमें से कुछ एप्लीकेशंस का, तो सरकार का कहना है I T act section sixty nine A के तहत इन एप्लीकेशंस को ban किया गया है। अब अगर ऐसा होता है तो इसका खामियाजा जो है बहुत बुरा भुगतना पड़ सकता है इन एप्लीकेशन वाले कंपनियों को। यानी कि इस बार I T and electronics ministry जो है काफी तगड़ी नजर बनाई हुई है इन एप्लीकेशंस के ऊपर। बनानी भी चाहिए भाई, देश की प्राइवेसी का मामला जो ठहरा। अच्छा, ये जब ban हुए थे, ban होने के बाद भी कुछ अंदर से कुछ रिपोर्ट आया था। यहाँ पे tiktok ने तो साफ साफ कह दिया था कि मैं कोई कानूनी दाव पेच हम कोई आजमाएंगे नहीं भारत में आने के लिए, जब भारत सरकार चाहेगी तब हम भारत में आएंगे, वरना तब तक हम ऐसा कुछ नहीं करेंगे। लेकिन कुछ अंदर से कुछ खबर आया था कि कुछ और एप्लीकेशंस है जो कि ये आजमा सकते हैं, ट्राई कर सकते हैं कानूनी दाव पेच के जरिए से वो भारत में घुसने के लिए। तो उससे पहले ही सरकार ने जो है ये कह दिया है कोर्ट में जाकर कि भाई ऐसा कुछ मामला आता है तो आप जो है दोनों पक्ष की अच्छे से सुनेंगे, उसके बाद ही कोई फैसला लेंगे, डायरेक्ट घुसने न दिया जाए उनको। अब आइए देख लेते हैं ban होने के बाद भी एप्लीकेशंस कैसे लोगों को उनके फोन पर दिख रहे हैं। तो यहाँ मैंने अपनी फोन की प्ले स्टोर को ओपन कर ली है। ओपन करने के बाद यहाँ मैं सर्च करूंगा tiktok. tiktok इसलिए मैंने सर्च किया क्योंकि tiktok जो है इस लिस्ट में सबसे बड़ा एप्लीकेशन या सबसे नामी एप्लीकेशन या सबसे पॉपुलर एप्लीकेशन आप इसको कह सकते हैं। तो tiktok सर्च करने के बाद आप देख सकते हैं इस लिस्ट में मुझे कहीं भी tiktok नहीं दिखेगा, क्योंकि दोस्तों tiktok इस लिस्ट में है ही नहीं। लेकिन फिर भी है। कैसे? सबसे पहला जो है मैं इससे वीडियो डाउनलोडर जो है इस पर क्लिक करता हूं। तो करने के बाद जब मैं नीचे स्क्रॉल करूंगा तो आप यहां पे देख सकते हैं रिलेटेड एप्लीकेशंस में tiktok मुझे यहां दूसरे नंबर पर दिख रहा है। मतलब इस tiktok को मैं यहाँ पे डाउनलोड कर सकता हूँ, इंस्टॉल कर सकता हूँ। मैं यहाँ पे इंस्टॉल करके आपको दिखाऊंगा नहीं, क्योंकि ये कानूनन जुर्म है, हर एक भारतीय के लिए ये जुर्म है, ऐसा नहीं करना चाहिए जब गवर्नमेंट बैन कर चुकी है। ये कुछ एरर कह सकते हैं, टेक्निकल इश्यूज कह सकते हैं। अगर दिख रहा है तो आपको इसकी रिपोर्ट करनी है, ना कि इस्तेमाल करनी है। रिपोर्ट अगर नहीं करते हो तो भी आपको इसका इस्तेमाल नहीं करना है। तो यहाँ पे दोस्तों, अच्छा एक और छोटा सा बात यहाँ पे आपको मैं बताना चाहूँगा, tiktok काफ़ी पॉपुलर एप्लीकेशन था, ये हर कोई जानता है, हम सब मानते हैं, पूरी दुनिया में ये फेमस है।
ऐसे में जब ये बैन होता है तो कई सारे एप्लीकेशन जो है इसकी जगह लेने की कोशिश की। यहाँ पे एम एक्स प्लेयर भी जो काफ़ी पॉपुलर एप्लीकेशन है, हम सब स्मार्टफोन में शायद आप लोग इस्तेमाल करते होंगे, काफ़ी पुराना एप्लीकेशन है, बहुत दिन से मैं एम एक्स प्लेयर का इस्तेमाल बहुत काफ़ी दिन पहले किया था। तो यहाँ पे देख सकते हैं आप एम एक्स प्लेयर का एम एक्स टकाटक आया है। भाई मतलब मुझे समझ में नहीं आ रहा, आपको अगर उसकी जगह लेनी है तो ये तो जरूरी नहीं कि आप उसका नाम भी ले लो, उसका लोगो भी ले लो, उसका जगह मतलब देख लो आप यहाँ पे जो थ्री डी व्यू tiktok का है काफ़ी पुराना है, पहले से ही है, और यहाँ पे एम एक्स प्लेयर का भी कुछ ऐसा ही किया गया है। मतलब क्या है भाई, और साथ में नाम tiktok टकाटक क्या है। मतलब आपको अगर करना है तो अच्छी सर्विस दो, सॉफ्टवेयर को तगड़ा बनाओ ताकि लोग जो है इस्तेमाल करें, ना कि किसी का हूबहू कॉपी करके लेके आ जाओ। ऐसे में लोगों को लगेगा कि भाई ये चीटिंग कर रहा है, तो जाहिर सी बात है देखिए फेमस हो भी जाता है ना तो मुझे लगता है कहीं ना कहीं ये चीजें सही नहीं है। तो दोस्तों मामला कुछ ऐसा ही है। एक भारतीय होने के नाते मेरा ये फर्ज बनता है कि मैं आपसे ये गुजारिश करूं कि अगर आपकी फ़ोन में tiktok आपको दिखता है तो भी आप उसका डाउनलोड न करें, उसका इस्तेमाल न करें, क्योंकि गवर्नमेंट बैन करने के बाद भी जब भारत की जनता नहीं चाहेगी तो हम नहीं कर सकते हैं, या इस एप्लीकेशन को बैन करने में हम कामयाब नहीं हो सकते हैं, क्योंकि बहुत सारे एक्सटर्नल सोर्सेज जो है यानी कि थर्ड पार्टी वेबसाइट्स है जहां से हम इन एप्लीकेशंस को डाउनलोड भी कर सकते हैं, उनका इस्तेमाल भी कर सकते हैं, जो हमें नहीं करना है। खैर यह है मेरी राय, आपकी क्या है राय प्लीज़ आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें, इस जानकारी को दूसरों तक पहुंचाने के लिए वीडियो को शेयर करें। चलता हूं, फिर मिलूंगा एक और नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।